Hello everyone, welcome to my channel. I am Neha Narang. तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में हम class eleven C B S E board के अनुसार इसकी जो यूनिट थ्री पॉइंट टू है इसको हम आज रीड करने जा रहे हैं। इसमें क्या है, tansen जी का जीवन parichay, विष्णु नारायण भातखण्डे जी का जीवन parichay और विष्णु दिगम्बर पलुस्कर जी का जीवन parichay। इन तीनों का ही जीवन parichay हम डिटेल से स्टडी करेंगे। तो आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें। tansen का असली नाम तन्ना मिश्र था, या बचपन में लोग इनको प्यार से तन्ना मिश्र से तन्ना मिश्र के नाम से बुलाते थे। इनके पिता का जो नाम है वो मकरंद पांडे था। कुछ लोग पांडे जी को यानी कि इनके पिताजी को मिश्र भी कहते थे। tansen की जन्मतिथि के विषय में अनेक मत हैं। इनका जन्म कब हुआ तो अनेक विद्वानों ने अलग अलग मत दिए, अपने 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 विचार जो है प्रस्तुत किए। अधिकांश विद्वानों ने माना कि उनका जो जन्म है पंद्रह सौ बत्तीस में ग्वालियर से सात मील दूर बेहट ग्राम में हुआ। उनके जन्म उनके जन्म के विषय में यह किंवदंती है कि बहुत दिनों तक मकरंद पांडे संतानहीन थे, यानी कि मकरंद पांडे की कोई भी संतान नहीं थी। वो क्या करते, एक फ़कीर के पास जाते हैं, उनका नाम होता है मोहम्मद गौस नामक फ़कीर के आशीर्वाद स्वरूप उन्हें एक पुत्र उत्पन्न हुआ जिसे तन्ना के नाम से पुकारा गया। अपने पिता की एकमात्र संतान होने के कारण उनका जो पालन पोषण है बड़े ही लाड प्यार से हुआ। फलस्वरूप अपनी बाल्यावस्था यानी कि अपने बचपन में ही ये बड़े नटखट रहे, उदंडी यानी कि जिद्दी स्वभाव के। परम यानी कि शुरू से ही तन्ना में दूसरों की नकल करने की अपूर्व क्षमता थी। बालक तन्ना पशु पक्षियों तथा जानवरों की विभिन्न बोल विभिन्न बोलियों की नकल करता था। नटखट प्रकृति का होने के कारण हिंसक पशुओं की बोली से लोगों को डराया करता था। इनमें नकल करने की अपूर्व क्षमता थी, बहुत अच्छी नकल कर लिया करते थे। तो ये हिंसक यानी कि भयानक पशुओं की भी आवाज़ निकाल लिया करते थे और यहाँ तक कि उन भयानक आवाज़ से लोगों को डरा भी दिया करते थे। इसी बीच क्या होता है कि स्वामी हरिदास से इनकी भेंट हो जाती है और मिलने की भी एक मनोरंजक घटना है। क्या होता है, एक बार स्वामी हरिदास जी अपनी मंडली के साथ पास के जंगल से गुजर रहे थे। नटखट तन्ना एक पेड़ की आड़ से शेर की बोली से उन्हें डराने लगा। क्या होता है, साधु मंडली बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और थोड़ी देर के बाद tansen हंसता हुआ सामने आ जाता है। स्वामी हरिदास जी उसकी प्राकृतिक प्रतिभा यानी कि जो उनका टैलेंट था ता, tansen का, उससे अत्यधिक प्रभावित हो जाते हैं और उसके पिता से tansen को संगीत सिखाने के लिए मांग लिया। tansen को संगीत सिखाने के लिए उनके पिता से मांग लेते हैं, यानी कि अपने साथ ले जाते हैं और अपने साथ वृंदावन ले गए। स्वामी हरिदास जी वृंदावन ही रहते हैं।
तो इस प्रकार tansen स्वामी हरिदास के साथ रहने लगे और दस वर्षों तक उनसे संगीत शिक्षा प्राप्त करते रहे। बाद में क्या होता है, अपने पिता की अस्वस्थता सुनकर tansen अपनी मातृभूमि ग्वालियर चले गए और कुछ दिनों के बाद उनके पिता का जो है देहांत हो गया। कहा जाता है कि मरने से पूर्व यानी कि मरने से पहले उनके पिता ने tansen को बुलाकर कहा कि तुम्हारा जो जन्म है वो मोहम्मद गौस के आशीर्वाद स्वरूप हुआ है, अतः तुम कभी भी उनकी आज्ञा की अवहेलना न करना। तब tansen स्वामी हरिदास से आज्ञा लेकर मोहम्मद गौस के पास रहने लग जाते हैं और वहाँ वे कभी कभी ग्वालियर की विधवा रानी मृगनयनी का गायन सुनने के लिए उसके मंदिर चले जाया करते थे। वहाँ उसकी एक दासी हुसैनी की सुंदरता और संगीत ने tansen को अपनी ओर आकर्षित कर लिया। अतः रानी मृगनयनी ने हुसैनी से tansen की tansen की जो है शादी करा दी। और इसके बाद क्या होता है कि बाद में tansen के चार पुत्र हुए, सूरत सेन, शरद सेन, तरंग सेन और विलास खां तथा सरस्वती नाम की एक पुत्री। टोटल कुल इनकी पांच संतानें थी, चार पुत्र और एक पुत्री। जब tansen एक अच्छे गायक हो गए तो रीवा नरेश रामचंद्र ने उन्हें राज्य गायक नियुक्त कर लिया। अपने दरबार में उनको जो है, रीवा का मतलब यहाँ पे राजा से है, तो राजा नरेश जी जो हैं इनको अपने दरबार में गायक नियुक्त कर लेते हैं। महाराजा रामचंद्र और अकबर में जो है घनिष्ठ मित्रता होती है। तो महाराजा रामचंद्र क्या करते हैं, अकबर को खुश करने के लिए, प्रसन्न करने के लिए गायक tansen को उन्हें उपहार स्वरूप भेंट कर देते हैं। अकबर खुद एक संगीत का प्रेमी था, अकबर स्वयं संगीत का प्रेमी था। वह उन्हें पाकर अत्यधिक प्रसन्न हुआ और अपने नवरत्नों में उन्हें शामिल कर लिया। tansen को जो है नवरत्नों में शामिल कर लिया गया था। धीरे धीरे अकबर tansen को बहुत ज़्यादा मानने लगे और फलस्वरूप दरबार के अन्य गायक उनसे जलने लगे। तो उन लोगों ने tansen के विनाश की एक युक्ति निकाली कि कैसे tansen का जो है विनाश किया जाए। युक्ति यहाँ पे एक योजना। सभी गायकों ने अकबर बादशाह से प्रार्थना की कि tansen से दीपक राग सुना जाए और देखा जाए कि दीपक राग में कितना प्रभाव है। tansen के अतिरिक्त कोई दूसरा गायक इसे गा नहीं सकेगा। यह बात बादशाह के दिमाग में जम गई। जो और संगीतज्ञ थे उन्होंने जो है अकबर को बात कही कि tansen ही जो है दीपक राग को गा सकते हैं, इसके अलावा कोई भी इस राग को नहीं गा सकता। ठीक है, तो बादशाह को बादशाह के मन में यानी कि अकबर के मन में बात बैठ जाती है कि उनको ये दीपक राग सुनना ही सुनना है। लेकिन बाद में क्या होता है कि जो tansen है बहुत समझाने की कोशिश करते हैं अकबर को कि ये राग ना सुना जाए, क्योंकि दीपक राग गाने से क्या होता है कि दीपक राग गाने से चारों तरफ ऐसे लगता है कि आग लग गई हो। तो इसीलिए जो है tansen बार बार मना करते रहे कि वो दीपक राग नहीं गाएंगे, लेकिन जो अकबर है वो उनसे ही दीपक राग सुनना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि tansen के अलावा कोई ये राग नहीं गा सकता था।
तो उसने tansen को दीपक राग गाने को बाध्य किया। tansen ने अकबर को बहुत समझाया कि दीपक राग के गाने का परिणाम जो है बहुत बुरा होगा, किंतु बादशाह ने एक न मानी, अतः tansen को दीपक राग गाना ही पड़ा। गाते ही गर्मी बढ़ने लगी और चारों ओर से मानो अग्नि की लपटें निकलने लगी। श्रोतागण तो गर्मी के मारे वहां से भाग निकले, किंतु tansen का जो शरीर प्रचंड गर्मी से जलने लग गया। उसकी गर्मी केवल मेघराग से ही समाप्त की जा सकती थी। मेघराग क्या है? मेघराग गाने से बारिश हो जाती है। तो कहा जाता है कि tansen की पुत्री सरस्वती ने मेघराग गाकर अपने पिता के जीवन की रक्षा की। बाद में बादशाह को अपने हठ यानी कि अपने जिद्दीपन पर बहुत ज्यादा पश्चाताप हुआ, बहुत बुरा लगा उनको भी। बैजू बावरा जो है tansen का समकालीन था, एक ही समय के जो कलाकार हैं ये। कहा जाता है कि एक बार दोनों गायकों के बीच प्रतियोगिता हुई और tansen की उसमें हार हो जाती है। इसके पूर्व tansen ने राज्य की ओर से यह घोषणा करा दी कि tansen के अतिरिक्त राज्य में कोई व्यक्ति गाना न गाए और जो गाएगा tansen के साथ उसकी प्रतियोगिता होगी, जो हारेगा उसे उसी समय मृत्युदंड भी स्वीकार करना पड़ेगा। इस प्रकार tansen की वजह से अन्य गायकों की मृत्यु हो जाती है और क्योंकि कोई गायक उसे हरा नहीं सकता तो अंत में बैजू बावरा ने उसे परास्त कर दिया यानी कि हरा दिया। किंतु बैजू बावरा ने tansen को क्षमा करके अपने एक विशाल हृदय का परिचय दिया। और tansen ने अनेक रागों की रचना की। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि tansen ने अनेक रागों की रचना की। कौन कौन से रागों की? दरबारी कांडा, मियाँ की सरंग, मियाँ की तोड़ी, मियाँ मल्हार आदि। कहा जाता है कि tansen ने बाद में मुसलमान धर्म स्वीकार कर लिया था। उसने ऐसा क्यों किया, विद्वानों के कई मत है। कुछ का कहना है कि गुलाम गौस की आज्ञा से मुसलमान हो गए और कुछ का कहना है कि अकबर की जो है पुत्री से शादी हुई थी। और कुछ विद्वानों का मत यह भी है कि tansen मुसलमान हुए ही नहीं। उसने फ़कीर गुलाम गौस की स्मृति में स्वरचित लोगों के नाम के आगे मियाँ शब्द जोड़ दिया था, जैसे मियाँ मल्हार आदि। सन पंद्रह सौ पिचासी में दिल्ली में tansen की मृत्यु हो गई और ग्वालियर में गुलाम गौस की कब्र के पास उनकी समाधि बनाई गई। प्रतिवर्ष उनकी स्मृति में ग्वालियर में उर्स मनाई जाती है और शास्त्रीय संगीत के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। यहाँ पे उर्स जब एक व्यक्ति मर जाता है और उसके जब एक साल के बाद जो कार्यक्रम रखा जाता है तो मुसलमान में इसे उर्स बोला जाता है। tansen की संगीत के प्रति then, तो tansen ने संगीत को क्या क्या प्रदान किया? tansen ने अनेक ध्रुपदों की रचना की और उन्हें स्वयं गाया भी। ये ध्रुपद आज भी प्रसिद्ध है। इन्होंने एक वाद्य का आविष्कार किया था, वीणा और सितार के आधार पर सुरबहार नामक वाद्य का आविष्कार जो है इन्होंने किया।
वीणा के आधार पर इन्होंने रबाब नामक वाद्य का आविष्कार किया। इन्होंने बहुत से नए रागों का भी आविष्कार किया। ऑलरेडी बता चुकी हूँ, मियाँ की मल्हार, मियाँ की सरंग, मियाँ की तोड़ी, दरबारी कांडा। tansen ने तीन ग्रंथों का उल्लेख किया, श्री गणेश स्तोत्र, रागमाला, संगीत सार। उन्होंने एक और राग रागनियों को सिद्ध किया जिसका स्पष्ट प्रभाव था कि दीपक राग से अग्नि का प्रकट होना, मेघ मल्हार से वर्षा को होना तथा अनेक अन्य राग रागनियों के गायन से पशु पक्षियों वनस्पतियों का प्रभावित होना तथा गायन से रोगों से मुक्ति पाना आदि। उपसंहार, tansen की मृत्यु पंद्रह सौ पिचासी में दिल्ली में होगी और ग्वालियर में गुलाम गौस की कब्र के पास इनकी समाधि बनाई गई। उनकी समाधि पर आज भी प्रतिवर्ष मेला लगता है। प्लस वन क्लास की बात की जाए तो जो आपके जीवन परिचय हैं ये फाइव मार्क्स में आएंगे। नेक्स्ट परिचय पढ़ते हैं विष्णु नारायण भातखण्डे जी का। ये बहुत महान कलाकार रहे। भातखण्डे जी का जन्म दस अगस्त सन अठारह सौ साठ ईस्वी को बम्बई के बालकेश्वर नामक गांव में उच्च ब्राह्मण वंश में हुआ। इनके पिता कानून नामक वाद्य बजाने में निपुण थे। कानून एक वाद्य का नाम था जो प्राचीन काल में हुआ करता था और उनकी माता गायन में प्रवीण थी, बहुत अच्छा गायन करती थी। इनके पिता बहुत ही निर्धन थे, गरीब परिवार से थे और बड़ी कठिनाई से परिवार का निर्वाह करते थे, बड़ी कठिनाई से परिवार का पालन पोषण करते थे। दुर्भाग्य से पंडित जी अभी बच्चे ही थे कि इनके पिता का स्वर्गवास हो गया। आगे बढ़ते हैं। पारिवारिक वातावरण संगीत में होने से इनकी रुचि आरंभ से ही संगीत में थी। माता के गायन की नकल करते करते गायन में प्रवीण हो गए, यानी कि बहुत अच्छे हो गए। गायन के साथ साथ इन्होंने संगीत प्रतियोगिताओं में कई इनाम भी जीते। स्कूली शिक्षा के साथ साथ ही इन्होंने संगीत प्रतियोगिताओं में कई इनाम जीते। स्कूली शिक्षा के साथ साथ इन्होंने संगीत प्रतियोगिताओं में भी कई इनाम जीते। स्कूली शिक्षा के साथ साथ ही इन्होंने संगीत की भी शिक्षा जो है नियमित रूप से लेनी शुरू कर दी। सबसे पहले इन्होंने बम्बई के प्रसिद्ध सितार वादक सेठ वल्लभ दास से सितार वादन की शिक्षा प्राप्त की और पंडित रावजी बुआ बेलबांधकर से गायन सीखा। सन अठारह सौ बयासी ईस्वी में इन्होंने बी ए की शिक्षा उत्तीर्ण की और सन अठारह सौ नब्बे ईस्वी में एल एल बी कर कराची में वकालत शुरू कर दी, परंतु सफल न हुई। इसके बाद ये बम्बई आ गए और वकालत के साथ साथ संगीत की शिक्षा भी लेते रहे। इनके प्रमुख गुरु थे मोहम्मद अली खां, पंडित एकनाथ, नवाब कल्ले खां, रावजी बाबा गोलवार रहे। इसके बाद इन्होंने ज्ञान उत्तेजक मंडली में भाग ले लिया और अनेक अनेक संगीतज्ञों से रागों का जो ज्ञान है प्राप्त किया। कुछ ही वर्षों में इनको सैकड़ों बंदिशें, ख्याल, ध्रुपद, तराना आदि स्मरण हो गए, यानी कि याद हो गए और धीरे धीरे ज्ञान का जो सारा भंडारा इनमें समाता गया। इन्होंने प्राचीन संगीत ग्रंथों का अध्ययन किया, यानी कि उनको पढ़ा, विभिन्न प्रांतों यानी कि विभिन्न राज्यों के संगीत को सुना, विभिन्न घरानेदार संगीतज्ञों से जो भी सामग्री प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से, प्रत्यक्ष यानी कि आमने सामने बैठकर जो संगीत की शिक्षा प्राप्त हुई, अप्रत्यक्ष जैसे बुक्स पढ़ना म्यूजिक से संबंधित, तो कुछ भी अप्रत्यक्ष तरीका हो सकता है। इनको जो भी संगीत के बारे में जो भी इनको मिला उसे संग्रहित कर दिया, उसे सबके सामने जो है रख दिया। इन्होंने काफ़ी पुस्तकें भी लिखी थी जो जो हम आज भी पढ़ सकते हैं।
आगे है विष्णु नारायण भातखण्डे जी के कार्य। तो आपको जन्म और मृत्यु तो मैं बता चुकी हूँ। इन्होंने संगीत जगत को then या फिर विष्णु नारायण भातखण्डे कार्य बात एक ही है। इन्होंने उत्तर भारत में राग रागनी, पहले क्या था उत्तर भारत में, हम उत्तर भारत के रहने वाले हैं मैं आपको बता दूं, तो इन्होंने राग रागनी पत्ती के आधार पर थाट राग पत्ती का प्रचलन किया। उस समय के संगीतज्ञ, इनकी पहले की बात की जाए तो संगीतज्ञ गाते बजाते अच्छा थे, परंतु उनको नहीं पता होता था, स्वयं नहीं जानते थे कि वो कौन सा राग गा रहे हैं, कौन सा स्वर लगा रहे हैं, कि उनकी शिक्षा जो है मौखिक रूप से चली आ रही थी। मौखिक मतलब मुंह से बोलकर, आमने सामने बैठकर जो शिक्षा दी जाती है। तो भातखंडे जी ने थाटों की जो संख्या है वो दस मानी और सभी रागों को उनके अंतर्गत रख दिया। पंडित भातखंडे जी ने सुशिक्षित यानी कि पढ़े लिखे समाज के लिए क्या किया, श्री लक्ष्य संगीत और अभिनव राग मंजरी, ये दो ग्रंथ जो है संस्कृत भाषा में लिखे। जनसाधारण यानी कि आम लोगों के लिए इन्होंने क्रमिक पुस्तक मालिका छह भागों में और प्रश्नोत्तर रूप में मराठी भाषा में हिंदुस्तान संगीत पत्ती चार भागों में लिखी। इन्होंने नई स्वरलिपि पत्ती निकाली जिसे भातखंडे स्वरलिपि पत्ती कहा जाता है। इस स्वरलिपि के आधार पर इन्होंने स्वर मालिका पुस्तक लिखी जिसमें रागों की सरगमें दी गई हैं। इन्होंने बहुत से लक्षण गीत की रचना की। लक्षण गीत में क्या होता है, रागों का परिचय ही होता है। तो लक्षण गीतों की रचना की जो लक्षण गीत संग्रह और क्रमिक पुस्तक मालिका और गीत मालिका में संग्रहित हैं, मतलब लिखे गए हैं। इन्होंने संगीत का प्रचार करने के लिए बड़ौदा, दिल्ली, बनारस और लखनऊ आदि स्थानों में संगीत सम्मेलन किए। इन्होंने लखनऊ में मैरिस म्यूजिक कॉलेज खोला और बड़ौदा, इंदौर, ग्वालियर में भी संगीत विद्यालयों की स्थापना की जो आज तक चल रही हैं। मैरिस म्यूजिक कॉलेज का नाम भातखंडे संगीत विद्यापीठ हो गया और आज यह एक संगीत की यूनिवर्सिटी बन गया है। इन्होंने अपने प्रयत्नों से शास्त्रीय पक्ष की ओर जनता का ध्यान जो है आकर्षित किया। इन्होंने संगीत ग्रंथमाला में राग रागनियों के संबंध में प्रश्नोत्तर रूप में की गई चर्चा को प्रकाशित भी किया। इन्होंने बिलावल थाट को शुद्ध थाट मानकर संगीत के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन कर दिया। इन्होंने संगीत जगत में कई शिष्य भी तैयार किए जिनमें से एस एन रातंजनकार, राजा भैया पुंद हैं। भातखंडे ने एक पुस्तकें लिखी, स्वर मालिका, लक्षण गीत संग्रह, क्रमिक पुस्तक मालिका, गीत मालिका आदि। तो ये था इनका जीवन परिचय। अब हम पढ़ेंगे विष्णु दिगंबर पलुस्कर जी का जीवन परिचय। पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर का जो जन्म है सन अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में महाराष्ट्र के एक देशी राज्य कुरंदवाड़ में हुआ। इनके पिता श्री दिगंबर पंत कीर्तनकार थे, कीर्तन किया करते थे। हरि कीर्तन इनके वंश का परंपरागत पेशा था। जीवन परिचय। घर के वातावरण से प्रभावित विष्णु दिगंबर जी शुरू से ही हरि कीर्तन में रुचि लेने लगे। बारह वर्ष की आयु में दीपावली के अवसर पर दुर्भाग्य से पटाखे के विषैले धुएं से इनके नेत्र की ज्योति क्षीण हो गई, मतलब चली गई। इनके पिता ने तब इनके लिए संगीत का रास्ता चुना, क्योंकि मैं आपको छोटी सी घटना बताती हूँ। जब इनके पटाखे के विषैला जो धुआं होता है इनकी आंख में जब चला जाता है तो इनके पिताजी पलुस्कर जी को जो है डॉक्टर के पास लेके जाते हैं। तो डॉक्टर को थोड़ा सा पता चल जाता है कि बहुत अच्छा संगीत जो है गाते हैं, बहुत अच्छा गायन करते हैं, तो वो उनको एक सलाह देते हैं कि अब आप इनके लिए आगे जो है संगीत का रास्ता चुनें। तब इनके पिता ने संगीत का रास्ता चुन लिया और इन्हें संगीत शिक्षा के लिए मिरज के बालकृष्ण बुआ इचलीकर जी के पास भेज दिया। यह हर समय अपने गुरु के साथ रहते और इनकी सेवा करते और संगीत शिक्षा ग्रहण करते। लगन, सेवा और अभ्यास से इन्होंने अपने गुरु की गायन शैली भी अच्छे प्रकार से सीख ली। चौबीस वर्ष की आयु में इन्होंने गुरु का घर त्याग दिया और संगीत का उद्धार करने के लिए देश पर्यटन को निकले। इनका सबसे पहला जो कार्यक्रम है औंध के जगदम्बा मंदिर में हुआ। इसके बाद वह बड़ौदा, सितारा के संगीत सम्मेलनों में सम्मिलित हुए। बड़ौदा की महारानी जमुनाबाई गायकवाड़ ने इनके गायन से प्रभावित होकर इनको कई पुरस्कार भी दिए। उसके बाद ये ग्वालियर गए। ग्वालियर के महाराजा भी इनका गायन सुनकर बहुत ज़्यादा प्रसन्न हुए और उन्हें उचित सम्मान दिया। ग्वालियर से यह मथुरा गए और वहाँ रहकर इन्होंने ब्रज भाषा का अध्ययन किया और संगीत ग्रंथों का अवलोकन किया। भरतपुर में भी इन्हें बहुत सम्मान मिला। यहाँ रहकर इन्होंने हिंदी का अभ्यास किया और हिंदी में भाषण देने लगे। तुलसीकृत रामायण का प्रवचन कर इन्होंने लाखों लोगों को मंत्रमुग्ध कर दिया और यहाँ सांगीतिक प्रतिभा के साथ साथ इनके भाषण देने की क्षमता भी विकसित हो गई। भरतपुर से दिल्ली चले गए और वहाँ इनकी भेंट जो है सितार वादक पन्नालाल गोस्वामी से हुई। यहाँ ये कई संगीतज्ञों के संपर्क में आए और पारस्परिक आदान प्रदान से बहुत कुछ सीखा। इसके बाद इन्होंने पंजाब के जलंधर, अमृतसर के संगीत सम्मेलनों में भाग लिया और फिर लाहौर जाकर गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना की। अर्थाभाव के कारण इन्हें काफी मुश्किलों का सामना भी करना पड़ा तथा श्रीनगर के महाराजा ने इन्हें तार द्वारा कार्यक्रम का निमंत्रण भेजा। कार्यक्रम के लिए इन्हें दो हजार रुपये दिए गए और संगीत विद्यालय खोलने के लिए पंद्रह सौ रुपये वार्षिक सहायता देने का आश्वासन भी दिया गया। इस कलाकार ने संगीत उद्धार के लिए अपना सर्वस्व जीवन संगीत को अर्पित कर दिया, मतलब अपना सारा का सारा जो जीवन है संगीत के प्रति न्यौछावर कर दिया। अपने अंतिम दिनों में सिलोन, वर्मा, नेपाल का भ्रमण किया आदि अनेक देशों का भ्रमण किया और संगीत का प्रचार किया। अब है इनके कार्य या फिर संगीत जगत को then. इन्होंने संगीत संबंधी कई पुस्तकें लिखी, जिनमें से राग प्रवेश के बीस भाग विशेष उल्लेखनीय हैं। इसमें इन्होंने ख्याल गायकी के बहुत से गीत दिए हैं। इसके अतिरिक्त इन्होंने बाल बोध, संगीत शिक्षक, राष्ट्रीय संगीत, व्यायाम के साथ संगीत, महिला संगीत, टप्पा गायन, भक्त प्रेम लहरी, स्वालाप स्वालापालाप गायन, संगीत बाल प्रकाश, भजनामृत लहरी, संगीत तत्व प्रकाश आदि पुस्तकें भी लिखी हैं। इन्होंने सन उन्नीस सौ पाँच में जनसाधारण आम लोगों में संगीत का प्रचार प्रसार करने हेतु संगीत अमृत प्रवाह नामक मासिक पत्रिका निकाली और छपाई के लिए छोटा सा प्रेस भी खरीद लिया और यह पत्रिका कुछ समय तक ही प्रचलित रही। इन्होंने संगीत शिक्षा की सुगमता यानी कि आसानी के लिए एक नई स्वरलिपि निकाली, जिसको विष्णु दिगंबर स्वरलिपि के नाम से जाना जाता है। इतने बड़े प्रयत्न से उस्तादों के गीतों की स्वरलिपियां तैयार की। इस स्वरलिपि के आधार पर इन्होंने कई पुस्तकें भी लिखी। इन्होंने लाहौर में गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना की, फिर उसकी एक शाखा बम्बई में खोली। इन्होंने अच्छे अच्छे कवियों के भजनों को लेकर उन्हें रागदारी में बिठाकर पाठ्यक्रम के अंतर्गत उन्होंने भारतीय संगीत को गंदगी और अश्लीलता से ऊपर उठाया। इन्होंने स्थान स्थान पर घूमकर संगीत की पवित्रता का दर्शन लोगों को करवाकर उसे समाज में सामाजिक स्थान दिलवाया। इन्होंने श्रृंगार रस के गीतों में से अश्लील शब्द निकाल दिए और भक्ति रस के शब्द भरे और इन भक्तिमय गीतों से लोगों में संगीत के प्रति प्रेम भरा। इन्होंने गायन के शास्त्रीय पक्ष के साथ साथ सिद्धांतिक पक्ष की भी अवहेलना नहीं की, अपितु यह गाते गाते रुक जाते और कला शास्त्र के संबंध में संक्षेप में सबको समझा जाते हैं। इन्होंने संगीत को स्त्री जाति में विकसित किया या पर्दे के विरोधी थे। इनका कहना था कि स्त्रियों को चाहिए कि हमारे साथ मिलकर के गाएं और समाज में संगीत को प्रतिष्ठा दिलाएं। इनके समय में संगीतज्ञों की दशा दयनीय थी। इनका विश्वास था कि जब तक समाज में संगीतज्ञों को उचित सम्मान नहीं मिलेगा तब तक हमारा समाज ऊंचा नहीं उठ सकेगा। तो इन्होंने प्रतिज्ञा की थी कि वह समाज में संगीतज्ञों को सम्मान दिलवाएंगे और इस प्रण हेतु इन्होंने अपना सर्वस्व होम कर दिया, सब कुछ छोड़ दिया। और आज अनेक प्रयासों का भी फल है कि संगीत और संगीतज्ञ आज सम्मान समाज में सम्मान के पात्र बन गए। इसमें इन्होंने वाद्य वृंद के विकास में भी योगदान दिया। इन्होंने अपना वाद्य वृंद तैयार किया। इनके साथ सितार, बंसी, दिलरुबा, तबला, वायलिन, मृदंग, हारमोनियम, जलतरंग, काष्ठ तरंग आदि वाद्य और वादक साथ रहते। इनकी कला प्रस्तुति अद्भुत थी। इन्होंने नासिक में राम नाम आश्रम की स्थापना की और सारे देश में घूम घूम कर कीर्तन जो है गाया और रामधुन का प्रचार किया। इसलिए ही कुछ लोग इन्हें संसारी साधु संत पंडित नामों से संबोधित करते थे। इन्होंने संगीत जगत में सैकड़ों शिष्य तैयार किए, जिनमें से विनायक राव पटवर्धन, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर, we are Deodhar, Pandit Vaman Rao Pandya प्रमुख हैं, जिन्होंने अपने गुरु द्वारा प्रचलित लोगों अपने संगीत दोनों देनों से चलाए रखा। उपसंहार, इनकी जो मृत्यु है इक्कीस अगस्त उन्नीस सौ इकतीस को यह महान संत गायक इस दुनिया से विदा हो गए, पर संगीत की दुनिया में नाम सदा के लिए जो है अमृत सॉरी अमर कर गए। Thank you. आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको समय समय पर म्यूजिक से संबंधित जानकारी मिलती रहे। Thank you.